अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। आज मैं आप लोगों के लिए Qeema poori की रेसिपी लेके आई हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, ये मिर्ची, नमक और लहसुन हम लोगों को मोटा मोटा पेस्ट बनाना है इसका, और ये प्याज और मिर्ची का हमें चॉप करना है। ये देखिए चॉप कर रही हूँ मैं।
और ये ज़ीरा, गरम मसाला और हींग। सो गाइस, हम लोग एक पैन में थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डालकर उसमें ज़ीरा डालते हैं और फिर कीमा डालते हैं। थोड़ा सा इसको भूनने के लिए छोड़ देते हैं और फिर गरम मसाला, हींग और ज़ीरा जो था हमारा वो सब डाल देते हैं। और जो हमने मिर्ची और लहसुन मोटा मोटा पेस्ट बनाया था उसका नमक का, वो भी ऐड करते हैं। गाइस, ये आटा है पूड़ी बनाने के लिए, इसमें अजवाइन, नमक और फूड कलर, जर्दे का रंग होता है ना फूड कलर, वो ऐड करना है। और हमें इसमें अभी तेल भी ऐड करना है, वन टेबल स्पून। हाँ जी, ये देखिए, अब इसको अच्छे से गूँथ लेते हैं। ये देखिए गाइस, कितना अच्छा मेरा आटा बन गया है, चिकना चिकना। और एक साइड हमारा कीमा तैयार हो रहा है। गाइस, इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा मसाले नहीं पड़ते हैं और ना ही ज़्यादा तेल यूज़ होता है, बिल्कुल थोड़े से तेल में ये बन जाता है कीमा। ये देखिए गाइस, देख के ही मुंह में पानी आ जाएगा। मेरा ये तैयार हो गया, बहुत जल्दी बन जाता है ये, इसमें कोई सीटी वीटी मारने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये तैयार हो रहा है, ये देखिए। और वो जो हमने प्याज और हरी मिर्च चॉप किया था वो डालूंगी मैं इसके अंदर। ये देखिए गाइस, हम लोगों को जितना तीखा रखना है, मिर्ची ज़्यादा डालनी है तो हम लोग अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। देखिए, मुझे तीखा बहुत पसंद है, इसलिए मैं तो तीखा ही करती हूँ। ये देखिए गाइस, मेरी पूड़ी बनके तैयार हो गई है।
सो गाइस, अगर आप लोगों को मेरी Qeema poori की रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। इंशाल्लाह मैं आप लोगों के लिए नई नई रेसिपीज़ लेके आती रहूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।